जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Exampar YouTube channel में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज़ आपके लिए नई नई क्लासें लाई जा रही हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप सभी के लिए करवाए जा रहे हैं। आज के यहाँ पर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। आज का पहला क्वेश्चन है vishnu prabhakar का जीवन परिचय। रोज अपन इस क्लास में किसी कवि या लेखक का जीवन परिचय जरूर पढ़ते हैं। आज अपन पढ़ेंगे vishnu prabhakar को। तो vishnu prabhakar जी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं कि प्रभाकर जी का जन्म कब हुआ है। ये आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना। 1917 में, 1910 में, 1912 में, 1911 में। क्या होगा सही आंसर चयन करिएगा। vishnu prabhakar जी जो है इनका जन्म कब हुआ है ये आप सभी के लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर 1 में आप सभी के लिए सही आंसर बताना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर है। vishnu prabhakar जी का जन्म हुआ है 1912 में। 1912 आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, इनका जन्म कहाँ पर हुआ vishnu prabhakar जी का ये बताना है। कमासिन गांव बांदा उत्तर प्रदेश में, ऊंच गांव सानी उन्ना उत्तर प्रदेश में, या फिर हिसार हरियाणा में, मीरापुर मुजफ्फरपुर उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर 2 में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। 2 में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर चयन करिएगा। vishnu prabhakar जी जो है इनका जन्म आप सभी के लिए बताने कहाँ पर हुआ है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है मीरापुर मुजफ्फरपुर उत्तर प्रदेश। आप सभी का यहाँ पर डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। vishnu prabhakar का वास्तविक नाम क्या था? इनका वास्तविक नाम विष्णु दयाल, विष्णु शंकर, विष्णु राही या फिर विष्णु प्रभात। क्या था? तन्मय जी, तनु जी, कंचन जी बताइएगा सभी लोग, शिवकरण जी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया 3 और vishnu prabhakar जी जो है इनका वास्तविक नाम बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 3 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। इनका वास्तविक नाम था विष्णु दयाल। विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विष्णु दयाल जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। ये वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दिया गया है 4 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि यहाँ पर दिया vishnu prabhakar द्वारा रचित आवारा मसीहा जीवनी किसके जीवन पर आधारित है, ये आप सभी के लिए बताना है। रविन्द्रनाथ टैगोर, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय, निराला या फिर अज्ञेय। क्वेश्चन महत्वपूर्ण यहाँ पर।
और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है 4 में क्या आ रहा है सही आंसर? vishnu prabhakar द्वारा रचित आवारा मसीहा। कई बार अपन ने पढ़ी आवारा मसीहा के रचनाकार vishnu prabhakar हैं, जो कि शरत चंद्र चट्टोपाध्याय जी के जीवन पर आधारित जीवनी मानी जाती है। विकल्प नंबर बी वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, vishnu prabhakar को किस रचना के लिए, वह रचना बताना जिसके लिए इनको सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला था। जिंदगी और रिहर्सल, जिंदगी एक रिहर्सल, या फिर अर्धनारीश्वर, आवारा मसीहा, या फिर युगे युगे क्रांति। क्वेश्चन नंबर 5 में आप सभी लोग चयन करेंगे vishnu prabhakar को किस रचना के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला था। 5 में चयन करना है तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, वह रचना है आवारा मसीहा। विकल्प नंबर सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। तो आप सभी का यहाँ पर क्या है सही आंसर? सी वाला विकल्प होगा यहाँ पर सही आंसर। पांचवा क्वेश्चन जो यहाँ पर दिया गया है बिल्कुल सही आंसर है। vishnu prabhakar को किस रचना के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला था? तो आवारा मसीहा सही आंसर है। और यहाँ पर क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है, कौन सा छठवां क्वेश्चन है, vishnu prabhakar को किस उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? अब आपके लिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, अब आपसे पूछा है साहित्य अकादमी। अभी आपसे क्या पूछा गया था, अभी आपको बताना था सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर, आप सभी का यहाँ पर क्या है सही आंसर, ये चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्वेश्चन आपका यहाँ पर 6 दिया गया है और 6 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर बताना है क्या होगा सही आंसर। तो बिल्कुल सही आप सभी का यहाँ पर होगा अर्धनारीश्वर सही आंसर। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, अर्धनारीश्वर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। vishnu prabhakar को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब दिया गया, ये आप सभी के लिए चयन करना है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर, चयन करिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन बताइएगा, चयन करिएगा क्या है आप सभी का यहाँ पर सही आंसर, चयन करिएगा। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि 1993 होगा सही आंसर। क्या होगा सही आंसर? 1993 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही 1993 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, देखिएगा आठवां क्वेश्चन है यहाँ पर, vishnu prabhakar को किस नाटक के लिए भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा मूर्ति देवी पुरस्कार दिया गया? ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 8 है और 8 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर बताना है, बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? तो बिल्कुल सही आंसर है आप सभी का यहाँ पर विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी होगा सही आंसर, सत्ता की आर पार। vishnu prabhakar को किस नाटक के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया? ज्ञानपीठ द्वारा, भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा मूर्ति देवी पुरस्कार दिया गया था सत्ता की आर पार के लिए। यहाँ पर बताना है vishnu prabhakar की रचना चलता चला जाऊंगा, ये आपके लिए बताना है कि विधा क्या है, बताइएगा, चयन करिएगा, क्या होगा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर। चयन करिएगा सभी लोग, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? कविता, नाटक, संस्मरण, ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर आपका 1 जो है यहाँ पर वह आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। यहाँ पर vishnu prabhakar की रचना चलता चला जाऊंगा की विधा पूछा गया है, तो ये तो जो है कविता मानी जाती है, ये वाला आपका सही आंसर है। यहाँ पर सुधार लीजिएगा, मुजफ्फरपुर नहीं होगा, यहाँ पर मुजफ्फरनगर होगा, बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर, ये यहाँ पर सुधार लीजिएगा। मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश में इनका जो है जन्म हुआ था, मुजफ्फरपुर नहीं होगा, बिल्कुल सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपका यहाँ पर 10 क्या पूछा गया है, vishnu prabhakar ने किस नाम से कुछ रचनाएं लिखी हैं? प्रेम बंधु, प्रेमवीर, प्रेमानंदा या फिर प्रेमदास। क्वेश्चन आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण है, क्या होगा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर? क्वेश्चन महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है, चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। यहाँ पर vishnu prabhakar ने किस नाम से कुछ रचनाएं लिखी हैं, वह आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्या होगा आप सभी का सही आंसर? कंचन जी, दीपक जी, आरजू जी, रक्षिता जी। तो विकल्प नंबर 1 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, प्रेम बंधु आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। प्रेम बंधु जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन तनु जी यहाँ पर दिया गया है, 11वां क्वेश्चन है, vishnu prabhakar ने प्रेमचंद की किस उपन्यास का चंद्रहार नाम से जो है नाट्य रूपांतरण किया था? वह आप सभी के लिए उपन्यास बताने, गोदान है, कर्मभूमि है, गबन है, रंगभूमि है। 11 में आप सभी के लिए चयन करना है। एक बार जल्दी से शेयर कर देंगे सभी लोग, ताकि सभी लोग इस क्लास से जुड़ जाएं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप सभी के लिए लाए गए हैं।
तो 11 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सी सही आंसर है। गबन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। गबन जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। vishnu prabhakar ने प्रेमचंद के किस उपन्यास का होरी नाम से नाट्य रूपांतरण किया था? बताइएगा। गोदान, कर्मभूमि, गबन या रंगभूमि। क्वेश्चन नंबर 12 यहाँ पर दिया गया है। 12 में आप सभी लोग चयन करिएगा। गुलाब जी सभी लोग एक बार लाइक अवश्य कर लेंगे। रोज आपके लिए निरंतर ये क्लासें लाई जा रही है। और vishnu prabhakar ने प्रेमचंद जी का वह उपन्यास आपके लिए बताना है, कौन सा वह उपन्यास है जिसका होरी नाम से नाट्य रूपांतरण किया था। 12वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और 12 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। विकल्प नंबर आप सभी का क्या होगा सही आंसर? ये वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। गोदान आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। गोदान आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 13 दिया गया है। आवारा मसीहा जीवनी कितने भागों में है? बताइएगा क्या होगा सही आंसर। आवारा मसीहा जीवनी जो है कितने भागों में है ये आपके लिए बताना है। 5 भागों में, 2 भागों में, 3 भागों में या 4 भागों में। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या रहा है 13 में सही आंसर? विकल्प नंबर सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, 3 भागों में है। 3 भागों में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। आवारा मसीहा कितने भागों में है ये आप सभी को चयन करना है। तो 3 भागों में आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, आवारा मसीहा जीवनी 3 भागों में है, इनमें से कौन सा एक जो है भाग नहीं है, ये आप सभी के लिए बताना है। दिशारथ, दिशाहारा, दिशा की खोज और दिशांत, इनमें से चयन करिएगा। नीलम जी, मोनिका जी और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? छोटू जी। आवारा मसीहा जीवनी 3 भागों में है, कौन सा इनमें से एक नहीं है, नहीं बताना है। तो दिशारथ आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। दिशारथ नहीं है, बाकी के देखिएगा 3 भाग, दिशाहारा, दिशा की खोज और दिशांत आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। दिशारथ नहीं माना जाता है। vishnu prabhakar के किस नाटक में अनीसा डॉक्टर के कर्तव्य और प्रतिशोध के बीच द्वंद्व कहानी का वर्णन है? क्वेश्चन नंबर 15 में आप सभी के लिए चयन करना है। समाधि में, डॉक्टर, सत्ता की आर पार या टूटते परिवेश। 15 में आप सभी लोग चयन करेंगे, क्या होगा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। दीपक जी बताइएगा, सभी लोगों के कमेंट यहाँ पर देख रहे हैं। vishnu prabhakar की किस नाटक में अनीसा डॉक्टर के कर्तव्य कर्तव्य व प्रतिशोध के बीच द्वंद्व कहानी का वर्णन है। तो आपका सही आंसर है डॉक्टर, बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डॉक्टर जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, vishnu prabhakar की जो प्रथम कहानी है वह कौन सी मानी जाती है? संघर्ष के दिन, दिवाली के दिन, या फिर धरती अब भी घूम रही है, या जिंदगी एक रिहर्सल। बताइएगा 16 में आप सभी का क्या होगा सही आंसर। 16 में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है कि vishnu prabhakar की प्रथम कहानी कौन सी मानी जाती है। चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है। और 16 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है दिवाली के दिन। दिवाली के दिन आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। दिवाली के दिन जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। vishnu prabhakar की कहानी दिवाली के दिन कब प्रकाशित हुई है? 1929 में, 1930 में, 1931 में, 1932 में। क्या है सही आंसर चयन करिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 का सही आंसर चयन करना है। vishnu prabhakar की कहानी मानी जाती है दिवाली के दिन कब प्रकाशित हुई है? 17 का सही आंसर चयन करना है। तो सही आंसर है आप सभी का 17 में सी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। 1931 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। 1931 आप सभी का ये वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दिया गया है 18वां क्वेश्चन है, vishnu prabhakar की प्रथम कहानी दिवाली के दिन किस पत्रिका में प्रकाशित हुई है वह बताइएगा। हंस में, बिंदी सॉरी हंस में, या फिर हिंदी बंगवासी में, या फिर सरस्वती, या फिर मिलाप में। 18वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और 18 में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? vishnu prabhakar की प्रथम कहानी दिवाली के दिन किस पत्रिका में प्रकाशित हुई है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है मिलाप। आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। मिलाप जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दिया गया है 19वां क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर दिया गया vishnu prabhakar का नाटक, प्रथम नाटक बताना है। डॉक्टर है, लिपस्टिक की मुस्कान, युगे युगे क्रांति, या फिर हत्या के बाद। बताइएगा 19 में आप सभी का क्या होगा? बिंदु जी, प्रमोद जी, सुनैना जी सही आंसर चयन करिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, vishnu prabhakar का प्रथम नाटक आप सभी के लिए चयन करना है, कौन सा माना जाता है? और आप सभी लोग बता रहे हैं कि इनका प्रथम नाटक तो हत्या के बाद, डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है।
बिल्कुल सही आंसर है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर एक यहाँ पर दिया गया है 20। vishnu prabhakar के किस नाटक में पीढ़ी दर पीढ़ी टूटते सामाजिक मूल्यों का चित्रण है? डॉक्टर लिपस्टिक की मुस्कान, युगे युगे क्रांति, हत्या के बाद। बताइएगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है 20वां क्वेश्चन है, vishnu prabhakar के किस नाटक में पीढ़ी दर पीढ़ी टूटते सामाजिक मूल्यों का चित्रण है? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर आपका सी सही आंसर होगा, यानी कि युगे युगे क्रांति, युगे युगे क्रांति आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सी वाला विकल्प है आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, vishnu prabhakar की प्रतिनिधि रचना कौन सी मानी जाती है? अमर शहीद भगत सिंह, या फिर लिपस्टिक की मुस्कान, युगे युगे क्रांति, या आवारा मसीहा। 21 में आप सभी के लिए चयन करना है, बताइएगा क्या होगा 21 में सही आंसर। vishnu prabhakar की प्रतिनिधि रचना इनमें से आप सभी के लिए चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है सही आंसर? चयन करिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर यहाँ पर सी सही आंसर है। युगे युगे क्रांति आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। युगे युगे क्रांति आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। राजन जी, आरजू जी, अंजू जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, vishnu prabhakar की आत्मकथा जो है वह कितने भागों में प्रकाशित हुई है? 5 भागों में, 2 भागों में, 3 भागों में, 4 भागों में। चयन करिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, 22वां क्वेश्चन है और 22 में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? vishnu prabhakar की आत्मकथा कितने भागों में प्रकाशित हुई है ये चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी होगा यहाँ पर सही आंसर, 4 भागों में। 4 भागों में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर 4 आप सभी का यहाँ पर जो है सही आंसर है। विकल्प नंबर डी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, डी वाला होगा यहाँ पर सही आंसर। vishnu prabhakar की आत्मकथा कितने भागों में प्रकाशित हुई है? 4 भागों में आप सभी का सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, आवारा मसीहा जीवनी का प्रकाशन वर्ष आप सभी के लिए चयन करना है, बताइएगा, चयन करिएगा क्या होगा आप सभी, क्या होगा आप सभी का सही आंसर ये चयन करना है। क्वेश्चन यहाँ पर 23 दिया गया है।
सी होगा यहाँ पर सही आंसर। यहाँ पर आवारा मसीहा जीवनी का प्रकाशन कब हुआ है ये बताना है। तो यहाँ पर सी नहीं, बी होगा सही आंसर। बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। बी वाला 1974 होगा सही आंसर। 1974 होगा सही आंसर। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है सही आंसर? 23 में आपका यहाँ पर जो बी है वह आपका सही आंसर है। आवारा मसीहा जीवनी का प्रकाशन कब हुआ है? तो आप सभी का यहाँ पर बी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, vishnu prabhakar की इनमें से कौन सी आत्मकथा नहीं है? नहीं बताना है, चयन करना है। जिनके साथ जिया, पंछी उड़ गया, मुक्त गगन में या फिर पंखहीन। चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? vishnu prabhakar की इनमें से कौन सी आत्मकथा नहीं है, नहीं बताना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है सही आंसर? चयन करिएगा सभी लोग। तो आप सभी का यहाँ पर 24वां क्वेश्चन है। 24 में आपका जिनके साथ जिया vishnu prabhakar की ये आत्मकथा नहीं मानी जाती है, ये वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। जिनके साथ जिया, बिल्कुल सही, ये वाला सही आंसर है। vishnu prabhakar की इनमें से कौन सी कहानी नहीं है? एक और कुंती, आदि और अंत, एक और जिंदगी या फिर पाप का घड़ा। 25वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। 25 में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? चयन करिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। vishnu prabhakar के इनमें से एक कहानी नहीं है, नहीं बताना है, चयन करना है। तो अरविंद जी, शिवानी जी, आप सभी का, रमेश जी सही आंसर आ रहा है। मुकेश जी कि एक और जिंदगी, एक और जिंदगी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ये vishnu prabhakar की कहानी नहीं मानी जाती है। विकल्प नंबर सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। एक और जिंदगी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या दिया गया है, क्या है सही आंसर यहाँ पर? सही आंसर एक और जिंदगी सही आंसर। अर्धनारीश्वर उपन्यास का प्रकाशन कब हुआ है? अर्धनारीश्वर उपन्यास का प्रकाशन आपके लिए बताना है, बताइएगा, चयन करिएगा, क्या होगा सही आंसर? अर्धनारीश्वर का प्रकाशन बताना, उपन्यास विधा की रचना मानी जाती है अर्धनारीश्वर। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर चयन करना है, सभी लोग चयन करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है।
तो बिल्कुल सही आंसर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है 1992 होगा सही आंसर। 1992 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अर्धनारीश्वर उपन्यास का प्रकाशन कब हुआ है? तो 1992 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। तो बिल्कुल सही आंसर है 1992 आप सभी का सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्षमादान रचना की विधा बताना है। क्षमादान रचना की विधा आप सभी के लिए चयन करना है, क्या मानी जाती है ये आप सभी के लिए चयन करना है। चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है। क्या होगा सही आंसर सभी लोग बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? आत्मकथा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्षमादान रचना की विधा बताना है तो आप सभी का यहाँ पर आत्मकथा सही आंसर। और ये क्वेश्चन गलत हो गया है, इसको सुधार लीजिएगा आप लोग कि जो vishnu prabhakar की आत्मकथा है जो कि यहाँ पर कौन सा क्वेश्चन था वो ये तीन भागों में है, इसको सुधार लें आप। क्वेश्चन नंबर 22 में आप लोग सभी लोग एक बार सुधार लीजिएगा। vishnu prabhakar जी से संबंधित जो क्वेश्चन है 22वां क्वेश्चन, 22 में आपका क्या है सही आंसर? सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी लोग यहाँ पर सुधार लीजिएगा इसको। सॉरी, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या दिया गया है ये देखते हैं। यहाँ पर देखिएगा क्या दिया गया है, इनमें से कौन सा उपन्यास vishnu prabhakar का नहीं है, नहीं बताना है, बताइएगा, चयन करना है। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है 28, कौन सा उपन्यास vishnu prabhakar का नहीं है? ढलती रात, स्वप्नमयी, छवि के बंधन या फिर तट के बंधन। वह उपन्यास आप सभी के लिए चयन करना है। सुनैना जी बिल्कुल सही आंसर सुधार दिया उसको, तीन भाग जो है वह सही आंसर होगा बिल्कुल। तो इनमें से कौन सा उपन्यास vishnu prabhakar का नहीं है ये बताना है। ढलती रात, स्वप्नमयी, छवि के बंधन, तट के बंधन। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर जो सी सही आंसर होगा। छवि के बंधन जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। छवि के बंधन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। कौन सा नाटक vishnu prabhakar का नहीं है? देखिएगा यहाँ पर गांधार, भिक्षुणी और रक्त चंदन, अब और नहीं, हानूस या फिर श्वेत कमल। चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है आपका, क्या दिया गया है? 29वां क्वेश्चन है, vishnu prabhakar का नाटक नहीं बताना है। तो आप सभी का यहाँ पर नहीं में तो सही आंसर क्या होगा? जल्दी से एक बार लाइक कर लीजिएगा जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें सभी लोग। और हानूस तो भीष्म साहनी की रचना मानी जाती है, कई बार अपन पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर हानूस भीष्म साहनी की रचना है, ना कि vishnu prabhakar की। इनमें से आपके लिए बताना है कौन सा संस्मरण vishnu prabhakar का नहीं है। नहीं बताना है कुछ शब्द कुछ रेखाएं, गोरी नजरों में हम, या फिर हम सफर मिलते रहे, या सृजन के सेतु। चयन करिएगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है, कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है 30 और 30 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। vishnu prabhakar का जो संस्मरण नहीं है तो वह नहीं है, सी वाला विकल्प, सॉरी बी वाला विकल्प, गोरी नजरों में हम, ये जो है प्रभाकर माचवे जो है इसके रचनाकार माने जाते हैं। बिल्कुल सही, बी वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। कौन सा यात्रा संस्मरण vishnu prabhakar का नहीं, यहाँ पर भी नहीं बताना है। हस्ते निर्जर दहकती भट्टी, हम शिखरों की छाया में, या फिर सॉरी हिम शिखरों की छाया में, भोर का सपना, आकाश एक है। चयन करिएगा क्या दिया गया है। इनमें से एक यात्रा संस्मरण vishnu prabhakar का नहीं है तो नहीं बताना है, तो भोर का सपना आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। भोर का सपना आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। भोर का सपना सी वाला जो विकल्प है ये vishnu prabhakar का एक संस्मरण नहीं बताना था, सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। vishnu prabhakar की रचना ज्योतिपुंज हिमालय की विधा क्या है? निबंध है, उपन्यास है, संस्मरण है, नाटक है। 32 में आप सभी के लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? चयन करिएगा क्या होगा सही आंसर। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही आंसर आ रहा है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर यात्रा संस्मरण आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, यात्रा संस्मरण आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, यात्रा संस्मरण। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, vishnu prabhakar की रचना समकालीन लघु नाटक का प्रकाशन बताना है, बताइएगा। प्रभाकर माचवे की रचना मानी जाती है, यात्रा वृत्तांत माना जाता है, गोरी नजरों में हम, प्रभाकर माचवे जो है उन्हीं की रचना मानी जाती है दीपक जी। और यहाँ पर vishnu prabhakar की रचना है समकालीन लघु नाटक का प्रकाशन वर्ष बताना है, क्या होगा सही आंसर? साधना जी, सीमा जी।
हाँ राजन जी बिल्कुल। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा ये चयन करना है। तो फिर vishnu prabhakar की रचना समकालीन लघु नाटक का प्रकाशन वर्ष जो है 1986 माना जाता है। बी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर 2 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है, क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है 33वां क्वेश्चन है, सॉरी 34वां क्वेश्चन है, vishnu prabhakar का निधन कब हुआ? इनका निधन आप सभी के लिए बताना है 2006, 2007, 2008, 2009, ये चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 34 यहाँ पर दिया गया है। 34 में सुषमा रानी जी, सभी लोग बताएंगे क्या होगा सही आंसर। तो हाँ नहीं पूछा है वहां पर दीपक जी, प्रभाकर माचवे की वो रचना मानी जाती है, अपन यहाँ पर vishnu prabhakar जी को पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर 34 में सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका डी सही आंसर होगा, यानी कि 2009 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। 2009 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। निधन इनका पूछा गया है, 2009 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर। एक देखिएगा, संस्मरण vishnu prabhakar का नहीं है तो गोरी नजरों में हम, गोरी नजरों में हम जो रचना है प्रभाकर माचवे जी की रचना मानी जाती है, ना कि vishnu prabhakar की। तो इस प्रकार यहाँ पर अपन ने पढ़ा, बहुत ही महत्वपूर्ण जीवन परिचय था vishnu prabhakar जी का। नरेंद्र शर्मा जी को कल पढ़ेंगे तो इनका जन्म कब हुआ था ये आप कमेंट में जरूर बता दीजिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, सभी लोग वीडियो को लाइक से अवश्य कर लीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार के सभी लेखकों का जीवन परिचय हम निरंतर आप सभी के लिए रोज लाते हैं। तो सभी लोगों के लिए इस क्लास से रोज जुड़ना है। ये क्लास आपकी शाम को 4 बजे होगी, तो उस 4 बजे वाली क्लास में आप सभी लोग जुड़िएगा, अवश्य महत्वपूर्ण क्वेश्चन वहां पर करवाएंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इसी तरह से जुड़े रहिएगा आप सभी लोग, क्योंकि बहुत सारी क्लासें आप सभी के लिए यहाँ पर लाई जाती हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं 4 बजे वाली क्लास में सभी लोग। जय हिंद।